हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class 12th chemistry Ncert chapter 2, जिस चैप्टर का नाम है Solution अर्थात विलयन। इसमें लगातार हम आपको वीडियोज प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके पहले आप लोगों ने यदि वीडियो नहीं देखा है तो 2024 का न्यू सेशन स्टार्ट है, आप लोग बच्चों प्लेलिस्ट में जाइए, बेहतर रूप से तैयारी कीजिए। और इसके पहले हमने नॉर्मलता की बात करें, मोललता की बात करें, मोलरता की बात करें, प्रतिशतता की बात करें, ऑलरेडी वीडियोज अपलोड किए जिसे आप लोग देख लेना। आज के इस लेक्चर में आप लोग सीखने वाले हो फार्मलता, जिसे बोलते हैं Formality. इसकी एक ही परिभाषा है बच्चों कि किसी विलयन के एक लीटर आयतन में कितना विलेय पदार्थ है और उस विलेय पदार्थ का मात्रा ग्राम सूत्र द्रव्यमान में दिया हो। क्योंकि आप लोगों को पता है, चाहे आप नॉर्मलता की बात करो, चाहे फार्मलता की बात करो, चाहे मोलरता की बात करो, चाहे मोललता की बात करो, ये सभी के सभी विलयन की सांद्रता को व्यक्त करने का एक माध्यम है कि विलयन की सांद्रता कितनी है, इसको व्यक्त करने के लिए एक माध्यम है। कुल मिलाकर के विलयन में विलेय की कितनी मात्रा है, यही खेल पूरा कहलाता है आपका, चाहे नॉर्मलता हो, चाहे मोलरता हो, मोललता हो। बस इसमें विलेय के लिखने के ढंग के आधार पर इनको अलग-अलग परिभाषा दे दिया जाता है। जैसे यहां पर बोला गया कि किसी विलयन के एक लीटर आयतन में विलेय के ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या विलयन की फार्मलता कहलाती है। अभी यहां पर एक लीटर आयतन में विलेय के मोलों की संख्या यदि हम कह देते हैं, सिंपल है ना, थोड़ा समझिएगा, विलेय के मोल की संख्या बोल देते तो यहां पर लिख देते मोलरता। यदि 1000 ग्राम विलायक में विलेय के मोल की संख्या तो हम लिख देते मोललता। और यदि बोलते एक लीटर आयतन में विलेय के ग्राम तुल्यांकों की संख्या, देखो जरा, यदि ग्राम सूत्र द्रव्यमान की जगह ग्राम तुल्यांक लिख दिया होता हमने तो आपका नॉर्मलता कहला जाता। तो ये सभी के सभी बिल्कुल सिस्टमेटिक सांद्रता व्यक्त करने की विधि केवल विलयन के टाइप के आधार पर है भाई। विलयन में विलेय किस प्रकार से है, मोल की संख्या में है, ग्राम तुल्यांक के रूप में है, या कि ग्राम सूत्र द्रव्यमान के रूप में है। यदि किसी विलयन के एक निश्चित यानी एक लीटर आयतन में विलेय की ग्राम सूत्र द्रव्यमान को व्यक्त की जाए तब उसकी सांद्रता जो है वो Formality अर्थात फार्मलता कहलाती है। बच्चों चीजें क्लियर है इतना? अब इससे ही आप एक फार्मूला बना सकते हो। आज का लेक्चर बिल्कुल बहुत ही छोटा रहेगा। इसके पहले हमने जो भी आपको कराया, बल्कि लेंदी, अ, वीडियोज मतलब एक लॉन्ग ड्यूरेशन का वीडियो मिला है, लेकिन आज बच्चों बहुत ही सिंपल छोटा है, क्योंकि बस इसको हम एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन के साथ समाप्त करेंगे। तो इसका फार्मूला कैसे लिखेंगे, यहाँ पे फार्मलता बराबर कैसे फार्मूला लिखेंगे देखिएगा। फार्मूला बहुत ही सिंपल है, कैपिटल एफ से दर्शाते हैं। किसी विलयन के एक लीटर आयतन में, विलयन का लीटर में आयतन, ठीक है, बिस-, किसी विलयन के एक लीटर आयतन में, यानी विलयन का विलयन का, देखो बच्चों यहां पर हम लीटर लिखें जबकि ये लीटर होता है, लीटर में आयतन। किसी भी बुक में आप पढ़ोगे तो छोटा ली होता है, बड़ी ली नहीं होता, इसलिए आप लोग इसे सुधार सकते हो, ठीक है। में उपस्थित किसी विलयन के एक लीटर आयतन में उपस्थित विलेय के ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या, विलेय का, विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान, ग्राम सूत्र द्रव्यमान, विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान, ये आपका फार्मूला तैयार हो गया, विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान। अब यहां से क्लियर हो जाएगा कि सर इतना तो ठीक है, लेकिन हम ग्राम सूत्र द्रव्यमान कैसे निकालेंगे? तो ग्राम सूत्र द्रव्यमान निकालने के लिए बस विलेय का द्रव्यमान, या बच्चों विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान बटा, बटा विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान बटा विलेय का, यहां पर ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या होनी चाहिए, ठीक है, ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या, ठीक है, ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या। तो यहां पर लिख सकते हैं विलेय का ग्राम सूत्र द्रव्यमान। अब ठीक है, ठीक है, यहां पर संख्या निकालने के लिए विलेय का द्रव्यमान बटे ग्राम सूत्र द्रव्यमान गुणे, यदि हम इसको लीटर को मिलीलीटर में बोल दें कि विलयन का मिलीलीटर में, विलयन का मिलीलीटर में आयतन, ये मिलीलीटर में आयतन बच्चों, तो यहां आपका एक हजार का गुणा हो जाएगा। किसका गुणा हो जाएगा? एक हजार, क्योंकि भाई साहब लीटर से मिलीलीटर में बदले इसलिए एक हजार का गुणा कर दिए। अब देखिएगा जरा, विलेय के द्रव्यमान को हमेशा हम डब्लू, यहां पर द्रव्यमान का मतलब होता है वेट, वजन, और आपका ग्राम सूत्र द्रव्यमान ये आपका एफ एम हो जाएगा, और ये हो जाएगा आपका एक हजार बटा बच्चों विलयन का मिलीलीटर में आता है यानी वी एम एल हो गया, और ये कैपिटल एफ, यही आपका फार्मूला निकल कर आ गया बहुत ही सिंपल तरीके से। ये लो आपके फार्मलता का फार्मूला। इससे संबंधित आपको एक आंकिक क्वेश्चन भी करना है, क्योंकि आंकिक क्वेश्चन बनेगा तभी आपको क्लियर हो जाए। फार्मलता संबंधित उतना प्रश्न नहीं पूछा जाता, इसलिए मैं आपको एक आंकिक क्वेश्चन कराऊंगा। क्योंकि बच्चों को पता होगा कि सर तो केवल ट्वेल्थ लेवल का ही कराते हैं, तो भाई साहब ट्वेल्थ लेवल के हिसाब से ही हम पढ़ाएंगे आपको। तो इसका अपन कर लेते हैं Solution कि पांच दशमलव आठ पांच ग्राम सोडियम क्लोराइड हल करेंगे। देखिएगा जरा यहां पर बच्चों पांच दशमलव आठ पांच ग्राम सोडियम क्लोराइड है, NaCl, NaCl की मात्रा देके रखा है, मात्रा मतलब WB, विलेय पदार्थ के वेट को हम WB से दर्शाते हैं। विलयन में दो घटक होता है, एक विलेय और एक विलायक। तो हमारा यदि विलायक हो जाता तो WA होता, लेकिन विलेय है इसलिए आपका ये WB है, ठीक है, ये आपका मात्रा है ग्राम में, ठीक है। फिर बोला भैया दो सौ एम एल, भी एम एल में दे के रखा है दो सौ एम एल, बढ़िया है, Solution करने में और दिक्कत नहीं होगी। अब NaCl का ग्राम सूत्र द्रव्यमान निकालो, NaCl का ग्राम सूत्र द्रव्यमान, ग्राम सूत्र द्रव्यमान, ये ग्राम सूत्र द्रव्यमान कैसे निकलेगा भाई? इसको ऐसे निकाल लो, अ, ग्राम सूत्र द्रव्यमान आप ऐसे निकाल लो कि आपका सोडियम का होता तेईस और आपका क्लोरीन का होता पैंतीस दशमलव पाँच, जोड़ोगे तो अंठावन दशमलव पाँच आ जाएगा बस। अब आपको फार्मू-, अ, फार्मूला रखना है फार्मलता का, एफ बराबर कितना होता है डब्ल्यू बी बटा एफ एम गुणे एक हजार बटा वी एम एल में, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना है पाँच दशमलव आठ पाँच और इसका है अंठावन दशमलव पाँच गुणे आपका एक हजार और ये दो सौ, ठीक है। दो से पाँच से काट दो बच्चों तो कितना आ जाएगा, देखो दशमलव हटाएंगे ना तो ये आपका रहने दो और नीचे भी दशमलव हटा दो, दशमलव हटाते हैं अंक एक जीरो बढ़ाएंगे ऊपर और नीचे दो जीरो बढ़ाएंगे क्योंकि दो अंक है दशमलव के बाद। ऑलरेडी ये कट जाएगा बच्चों, ये कट जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव आंसर आ जाएगा। बस यही आपका फार्मूला है। आज फिलहाल छोटा ही लेक्चर है और ऐसे ही आप लोगों को वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके पहले हमने जो भी वीडियोज अपलोड किए हैं वो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। जय हिंद, वंदे मातरम।